सीधे आपको ले चलते हैं, मुख्यमंत्री bhupesh baghel कुछ कह रहे हैं, आपको सुनाते हैं।
अब पदयात्रा को रोकने के नया बहाना।
केंद्र सरकार ने कोल रॉयल्टी के पैसा रोकने की बात कही है।
मैं शुरू से कह रहा हूँ कि कोल के जो पैसा है, जो भी खनिज का रॉयल्टी है वो राज्य सरकार को मिलता है। ये पूरे देश का ही सिद्धांत है, राज्य का ही अधिकार है उसमें। अभी उसमें यदि रॉयल्टी में पेनाल्टी लगा, क्योंकि उस समय सुप्रीम कोर्ट ने सारे कोल माइंस निरस्त कर दिए थे और जो प्राइवेट प्लेयर है उस पर पेनाल्टी लगाया गया था और पेनाल्टी दो सौ पंचानवे रुपये प्रति टन के हिसाब से लगाया गया और वो राशि लगभग इकतालीस सौ चालीस करोड़ का है। और वो भारत सरकार को अनेक बार पत्र लिखे, जो कोयला मंत्री है वो यहाँ आए भी थे छत्तीसगढ़ और उन्होंने अपने सैद्धांतिक सहमति भी व्यक्त की, लेकिन प्रधानमंत्री जी के उपस्थिति में जब नीति आयोग की बैठक हुई, निर्मला सीतारमण जी वित्त मंत्री के रूप में सभी राज्यों के वित्त मंत्रियों की बैठक रखे, तब भी अनेक मंचों पे ये बात मैंने उठाई, उसमें कोई प्रतिक्रिया नहीं आई। दूसरी बात यह है कि भारत सरकार से इस प्रकार से कोई पत्र, हमने अनेक पत्राचार किए, उसके बाद भी उसका कोई जवाब नहीं आया। रॉयल्टी हो चाहे रॉयल्टी में पेनाल्टी हो, ये राज्य सरकार का हक है और इसे देना ही चाहिए। लेकिन इसीलिए मैं कहता हूँ कि छत्तीसगढ़ के साथ भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, केंद्र सरकार है, वो हमारे साथ सौतेला व्यवहार करती है।
अभी तक कितना ऐसा बकाया पैसा है जो हमको केंद्र से लेना है लेकिन छत्तीसगढ़ सरकार को नहीं दिया जा रहा? पहले सत्रह हजार करोड़, फिर जी एस टी का पैसा, अब ये, तो कुल कितनी ऐसी राशि है?
ये राशि अब एक जोड़ के बताऊंगा एग्जैक्ट, लेकिन ये करीब जाएगा तीस हजार करोड़ के आसपास।
कल ऊपरी सदन में जो कोयला मंत्री है वो ये कहते नजर आए कि हमने सॉलिसिटर जनरल से बात की है, ये राशि दी ही नहीं जा सकती है, तो ये कैसे आप केंद्र?
मुझे तो व्यक्तिगत यहाँ जब आए थे कोयला मंत्री, पहली बार कोई कोयला मंत्री राज्य में आके मुख्यमंत्री के साथ मीटिंग किए और उसमें उन्होंने कहा कि मैं सैद्धांतिक रूप से सहमत हूँ, फोन पे भी बात चर्चा हुई, तब भी उन्होंने सहमति व्यक्त की। आखिर हम भी कोर्ट गए और कोर्ट से अब रिलीफ की उम्मीद करते हैं।
सर, लालपुर में आपने जो सतनाम समाज की जो सभा थी गुरु घासीदास जयंती की, उसमें आपने जो टिप्पणी की उसको बी जे पी मुद्दा बना रही है। वो कह रहे हैं कि जब वो प्रदर्शन हो रहा था तो सी एम ने जो कहा उससे सतनामी समाज का अपमान हुआ।
भारतीय जनता पार्टी की जो शीर्ष नेता है यहाँ छत्तीसगढ़ के, वो मुख्यमंत्री को मुसवा, कुकुर, बिलई बोलते हैं, उसके बारे में कुछ बोलेंगे भारतीय जनता पार्टी के लोग? और मैं तो वहाँ उन लोगों को आयोजक बल्कि दुखी हुआ कि मैंने आपको निमंत्रण दिया और उसके बाद इस प्रकार से लोग मतलब नारेबाजी कर रहे हैं, ये मुझे बहुत ख़राब लगा और उन्होंने मुझसे खेद व्यक्त किया। नंबर एक।
जब मैं बोलने खड़ा हुआ तो चार पांच लड़के थे, वो खड़े हुए। मैंने उसी से बुलाया, भी आ जाओ यहाँ बात कर लेते हैं। कोई भी समस्या है, दुनिया की कोई भी समस्या वो बातचीत से हल होती है। आपके पास कोई बात है तो आ जाओ, बैठ के बात करते हैं। मैंने उसे मंच में सादर आमंत्रित किया, वो नहीं माने तो क्या बोला मैं, भाई मैं ये बोला कि शाम के समय जो आवाज़ आती है उसी प्रकार से आवाज़ आ रही है, है ना। अब आप सब शहर में रहने लग गए हो, आप तो वैसे जंगल के रहने वाले हो। शाम को नाला के किनारे से जो आवाज़ आती है किसकी आती है? तो मैंने कहा कि भाई आप हुल्लड़ करना चाहते हो, समस्या हल नहीं चाहते हो, है ना। अपनी बात यदि कहना है, अरे भेंट मुलाकात करके मैं पचास से अधिक विधानसभा में जा चुका हूँ, सबके पास माइक होता है जो भी। और ये जो सवाल है आरक्षण के मुद्दे कई बार उठाए गए। अभी महासमुंद जिला गया तो बहुत सारे हमारे एस सी के लोग हैं, सामाजिक रूप से मिलने आए तब, चाहे सार्वजनिक रूप से, तो माइक में बात रखे और मैंने अपनी बात रखी तो भाई बाबा साहब अम्बेडकर सब मानते हैं ना, उन्होंने जो व्यवस्था की वही मैंने लागू किया है। यदि जनगणना में अधिक आया तो मैं विधानसभा में बोला, यदि जनगणना में एक प्रतिशत ज़्यादा आया, दो प्रतिशत आया, चार प्रतिशत आया, दस प्रतिशत आया, मैं दूंगा। उसके बाद भी कर रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी के इशारे पे ही सब ये कुछ हो रहा है। जिस प्रकार से जो कर रहे हैं हमको पता है कि क्यों कराया जा रहा है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी आरक्षण के विरोध में है। राज राजभवन को वो लोग अड्डा बना रखे हैं राजनीति का। आदिवासियों का आरक्षण का लाभ मिलना चाहिए, वो नहीं मिलने दे रहा है। पिछड़े वर्ग मिलना चाहिए, वो नहीं मिल पा रहा है। बारह प्रतिशत तेरह प्रतिशत अनुसूचित जाति बढ़ा दिए, उसको नहीं मिलने देना चाह रहे हैं। ई डब्ल्यू एस के चार परसेंट हमने लागू किया है, उसको नहीं मिलने दे रहा है। आखिर आज बीस तारीख हो गया है ना, दो तारीख से है, क्यों नहीं कर रहे हैं? अभी हाई हाई भर्ती का आ गया हाई कोर्ट से, तो किसका नुकसान हो रहा है? यहाँ के छात्र छात्राओं को, यहाँ के नवयुवक युवतियों को, प्रदेश की जनता को नुकसान हो रहा है। और ये लोग राजनीति का अखाड़ा बना कर रखे हैं, इनको राजनीति से मतलब है, प्रदेश की जनता से कोई लेना देना नहीं है।
ये भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस हटाओ और छत्तीसगढ़ बचाओ अभियान चला रहा है।
ये लोग तो भारत कांग्रेस मुक्त भारत की बात कर रहे थे, अब वो खुद सिमटते जा रहे हैं। कर्नाटक, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश तीनों खरीद फरोख्त से बने हैं। अब बच गया एक गोवा, दूसरा उत्तर प्रदेश, तीसरा उत्तराखंड, नॉर्थ ईस्ट कुछ राज्य, बस इतने में सिमट गई भारतीय जनता पार्टी। जो खुद का कांग्रेस मुक्त भारत बात कर रहे थे, अब वो धीरे धीरे सिमटते जा रहे हैं, जनता जान चुकी है। और कांग्रेस अभी उत्तर भारत में खाता खोल के आ चुके हैं, पहाड़ में हमारी सरकार बन गई,
सर, भिलाई में एक पथराव हुआ है चंद्राकर कार्यक्रम में। अब वो हेलमेट पहन करके भाषण दे रहे थे और कांग्रेस ऊपर आरोप।
मतलब किस पे?
अजय चंद्राकर।
अजय चंद्राकर जी, अजय चंद्राकर जी पे वैसे मेरी पूरी सहानुभूति है। वो कितना भी कर ले लेकिन उसको कभी नेता प्रतिपक्ष वो नहीं बन सकते, कभी वो प्रदेश भाजपा का अध्यक्ष नहीं बन सकते। पूरी सहानुभूति उनके साथ है। अब गए तो भीड़ नहीं आ रही है, कोई उसको मीडिया में कवरेज नहीं मिल रहा है, तो इस प्रकार के अनर्गल प्रलाप करना शुरू कर दिए। मतलब इतना उतरेंगे अजय चंद्राकर जी, मुझे उम्मीद नहीं थी अजय चंद्राकर से कि इतना नीचे भी उतर जाएंगे। चलिए ठीक, thank you thank you thank you thank you.
प्रदेश sir.
हाँ, आए थे इसीलिए।
बता दें मुख्यमंत्री bhupesh baghel मीडिया से यहाँ पे बातचीत कर, सीधी तस्वीर आपको दिखा रहे थे हम रायपुर से। कई मुद्दों पर उनसे सवाल किया गया, अजय चंद्राकर के बयान और उनके जो आगे उन्होंने किया उसके ऊपर भी उनसे सवाल किया गया, जिस पर उन्होंने अपना जवाब दिया।